ओम शांति। आज बाबा के 11 फरवरी के मधुर महावाक्यों पर आइए आदरणीय आशा दीदी जी द्वारा ज्ञान प्रकाश प्राप्त करते हैं। ओम शांति दीदी। दीदी, आज की बाबा की मुरली का टाइटल है, मीठे बच्चे, प्राणेश्वर बाप आया है तुम बच्चों को प्राण दान देने। प्राण दान मिलना अर्थात तमो प्रधान से सतो प्रधान बनना।
बाबा कितना अच्छा मीनिंग बताते हैं। लोग समझते हैं प्राण दान देना अर्थात कोई आत्मा को शरीर में डाल देना। ऐसा तो हम लोगों ने जीवन काल में नहीं देखा। परंतु अगर किसी हिम्मतहीन को आप हिम्मत देते हैं, वो जाग उठता है, फिर से उसे चेतना आती है कि मैं कुछ करूं, उसको भी कहा जाता है प्राण देना। तो बाबा आकर के हम आत्माएं जो बिल्कुल तमो प्रधान बन चुकी होती हैं, जिनको ये भी सुध नहीं है कि हम सतो प्रधान बन सकते हैं, उन आत्माओं को आकर के जागृत करते हैं, अर्थात उन्हें प्राण दान देते हैं, जिससे वो आत्माएं पुनः फिर सतो प्रधान बनने का पुरुषार्थ करती हैं।
बहुत ही नया मीनिंग प्राणदान का दीदी बाबा ने बताया। और आज की मुरली में प्रश्न पूछा गया है कि ड्रामा के हर राज को जानने के कारण कौन सी सीन तुम्हारे लिए नई नहीं है?
कौन सी चीज?
कौन सी सीन ड्रामा की नई नहीं नहीं है? उत्तर में बाबा ने कहा कि इस समय जो सारी दुनिया में हंगामे हैं, विनाश काले विपरीत बुद्धि बन अपने ही कुल का खून करने के लिए अनेक साधन बनाते जाते हैं। यह कोई नई बात नहीं, क्योंकि तुम जानते हो यह दुनिया तो बदलनी ही है। महाभारत लड़ाई के बाद ही हमारी नई दुनिया आएगी।
यानी बाबा का कहने का भावार्थ ही है कि परिवर्तन के लिए सहज कोई परिवर्तन नहीं होया था। यहाँ पर आसुरी और दैवी शक्तियों का द्वंद्व है। जब हम टोटल आसुरी हैं और हमें दैवी शक्ति का, दैवी गुणों का एहसास कराया जा रहा है और हम महसूस करते हैं हमको दैवी बनना है, लेकिन आसुरी का प्रकोप इतना है, प्रभाव इतना है, दैवी आता है हम उसको भी मार देते हैं। धीरे धीरे जो आत्मबोध होता है, ज्ञान के द्वारा बोध होता है, उससे आत्मा समझती है कि नहीं, मुझे तो दैवी बनना है। ये जो द्वंद्व चलता है आंतरिक, इसको महाभारत कहते हैं। महाभारत अर्थात जिससे मेरा जीवन प्रकाशमय हो जाए वह महाभारत, तो वो ज्ञान का है। इसीलिए लड़ाई के लिए ज्ञान दिया गया, तीर कमान चलाने के लिए नहीं दिया, चक्रव्यूह को जीतने के लिए नहीं दिया, लेकिन अपने अंदर बसे हुए विकारों को निकाल फेंकने और दैवी गुण धारण करने के लिए ज्ञान दिया गया। आसुरी संपदा और दैवी संपदा जो श्रीमद् भगवत गीता में है, वो इसका ही प्रमाण है।
और बाबा कहते हैं ड्रामा में ये जो जो भी झमेले हैं दुनिया के, ये होना ही है, ये कोई नई सीन नहीं है।
नई चीज नहीं,
उसका कारण आपने स्पष्ट किया दीदी। और आज बाबा ने कहा है कि आत्मा गुप्त है, शरीर प्रत्यक्ष है और बाप श्रीमत देते हैं बच्चों प्रति।
क्योंकि जो श्रीमत है उसको समझने वाले भी तो चाहिए ना। उदाहरण के रूप से जब बाबा कहते हैं काम को जीतो, पवित्रता को अपनाओ, तो सामान्य सारी दुनिया क्या कहती है? असंभव है, हो ही नहीं सकता, ये कौन सा नया ज्ञान है, सृष्टि कैसे चलेगी, आदि आदि। लेकिन जो बाबा के बच्चे हैं, जो शिव बाबा को पहचानते हैं, वही तो उनकी श्रीमत का पालन भी कर सकते हैं। तो शिव बाबा कहते हैं मेरी श्रीमत का पालन बच्चों द्वारा ही होता है, इसलिए मैं श्रीमत देता भी बच्चों को ही हूँ, आम दुनिया को नहीं देता हूँ।
तो पहले बच्चा बनना पड़े। और फिर दीदी बाबा ने आज पार्वतियों को भी याद किया कि अमर बाबा ने पार्वतियों को सुनाया है, एक पार्वती व एक द्रौपदी नहीं थी। ये तो बहुत बच्चे सुन रहे हैं ब्रह्मा द्वारा।
ये भी है पार्वती कौन? पार्वती अर्थात पवित्रता का व्रत रखने वाली, पार्वती अर्थात पावन वृत्ति वाली, पार्वती अर्थात पार्वतन में रहने वाली, पार्वती अर्थात पति व्रत का पालन करने वाली, वो कौन है? आत्मा। अमरनाथ बाबा है और हम सब पार्वतियां हैं। अमरनाथ हम पार्वतियों को कथा सुनाते हैं कि तुम पार्वतियां कितनी अच्छी थीं, अभी तुम क्या बन गई हो, अब पुनः तुमको ऐसा बनना है। तो ये बाबा कहते हैं ये है अमर कथा जो अमरनाथ तुम पार्वतियों को सुनाते हैं।
जी दीदी, और आपने महाभारत के बारे में जो बताया तो बाबा ने उसमें आगे कहा कि कुमारियों द्वारा इन विद्वानों भीष्म पितामह आदि को भी ज्ञान बाण लगते हैं।
ये जो बाबा कहते हैं वो इस संदर्भ में कि विद्वान आचार्य पंडित परंपरा से एक धारणा और एक मान्यता रखे हैं और बाबा आकर के तो नई बात बताते हैं जो रेवोल्यूशनरी होती है, उस बात को वो कैसे एक्सेप्ट करें, स्वीकार नहीं कर सकते। तो यदि भाई सुनाते हैं तो वो बात बिल्कुल भी स्वीकार नहीं करेंगे और ही उल्टा हो जाएगा। लेकिन यादगार है कि कुमारियों ने ज्ञान बाण मारे, बाण मारे। वो बाण कोई धनुष बाण नहीं था, ज्ञान के थे। जो कुमारियां, दिव्य कुमारियां, ब्रह्मा कुमारियां, शिव बाबा की बच्चियां जो ज्ञान को समझती हैं, अपनी तोतली भाषा में, इनोसेंट भाषा में विद्वान आचार्य पंडितों को सुनाती हैं, तो उनकी बुद्धि लगती तो है, कहते तो हैं हो, हो तो सकता है, लेकिन लेकिन परंपरा से तो ये है। तो धीरे धीरे बाबा कहते हैं ये भी स्वीकार होगा।
और दीदी यज्ञ के बारे में भी बाबा ने आज कहा है मुरली में कि गाया हुआ है आसुरी संप्रदाय के इस ज्ञान यज्ञ में बहुत विघ्न पड़ते हैं। बेचारे पत्थर बुद्धि मनुष्य कुछ नहीं जानते कि ये क्या है, कहते हैं इन्हों का तो ज्ञान ही न्यारा है।
अब आसुरी जो बाबा कहते हैं ना, ये भी समझने वाली बात है। दुनिया तो यही है। अब इसमें कोई हम असुर ऐसे तो नहीं देख रहे हैं जिनके सींग हों, बड़े नाखून हों और अजीब सी वेशभूषा हो, शक्ल हो, ऐसा तो नहीं हम देखते हैं। सुर का आता देवताओं को, असुर का आता जिनके अंदर दैवी लक्षण नहीं है।
तो जो दैवी लक्षण वाले हैं, देव यज्ञ रचा गया देव पद की प्राप्ति के लिए, तो जो आसुरी वृत्ति वाले हैं, जो इस बातों को नहीं मानते हैं, तो बीच बीच में आकर के विघ्न डालते हैं। कहते हैं आते थे वो मांस के टुकड़े फेंक जाते थे और कुछ कर जाते थे। अब कोई मांस के टुकड़े फेंकता नहीं है। वो दैहिक वृत्तियां या कोई और तरीके से काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार, ये पांच विकारों के वशीभूत होकर के कोई कार्य करते हैं तो वो विघ्न हो जाता है ना। वही आसुरी वृत्तियां हैं, वही असुर हैं जो कि विघ्न रूप बन जाते हैं। तो ज्ञान यज्ञ में बाबा कहता है पवित्रता का व्रत, और ये आकर के दैहिक बातें करें तो ये तो विघ्न डालना हो गया ना, उसको बाबा कहता है।
जी दीदी, तो आसुरी वृत्तियां ही विघ्न डालती हैं इस यज्ञ में। और दीदी आज बाबा ने कहा कि भल हम बच्चे कितना भी बीमार हों, पता नहीं सुनते सुनते शिव बाबा की याद में रहते रहते और प्राण तन से निकल जाएं। तो बाबा ने कहा कि गाया भी जाता है, गंगा का तट हो, गंगा जल मुख में हो, तब प्राण तन से निकले।
हम्म। ये दुनिया में कहावत है। तो बाबा कहते हैं अगर हमको शरीर छोड़ना ही है, जाना तो है। एक है हमारा मरजीवा जन्म और दूसरा इस शरीर को छोड़ के हम दूसरा लेते हैं। तो बाबा का कहने का भावार्थ ये है कि गंगा का तट हो, गंगा का तट अर्थात मधुबन या ज्ञान युक्त स्थान हो, गंगा जल मुख में हो, ज्ञान मुख में हो, तब प्राण तन से निकले। यही है ना।
हाँ जी।
तो ज्ञान युक्त रीति से अपने आप को इस शरीर से न्यारा करना, मुक्त करना, वो ज्ञान के आधार से ही हो सकता है।
जी दीदी, और बाबा ने फिर आज मुरली में कहा कि अगर तकदीर नहीं, क्योंकि बाबा हमारी तकदीर जगा रहे हैं, लेकिन अगर तकदीर नहीं तो तदबीर भी क्या करेंगे। तकदीर में नहीं है तो यह बैठते ही ऐसे हैं जो कुछ नहीं समझते।
तकदीर चाहिए, भाग्य चाहिए। कहते हैं भगवान ने भाग्य दिया था, तुमने छलनी में लिया था क्या?
तो ऐसे ही बाबा कहते हैं कि ये तकदीर जो है वो चाहिए, तकदीर होगी तभी तदबीर अर्थात पुरुषार्थ कर सकते हैं। अगर भाग्य में है ही नहीं तो पुरुषार्थ क्या करेगा।
हाँ जी दीदी। और आज बाबा ने सर्वधर्मों का और चक्र का भी बताया कि जब तक बाप है तब तक सभी धर्मों की आत्माओं को यहाँ रहना ही है। जब जाने का समय होगा तब आत्माओं का आना बंद हो जाएगा,
हम्म। ये ठीक बात है कि जाने का समय हो तो लड़ाई भी होगी और सब आत्माएँ वापस जाएँगी और नई आत्माओं के आने का टाइम होगा, क्योंकि ये सृष्टि खाली नहीं रहती है, कोई ना कोई इसके ऊपर पार्ट चलता ही रहता है।
तब तक धर्मों की वृद्धि। हाँ जी दीदी। और आज बाबा ने कहा कि सर्व का रूहानी सर्जन एक ही है। बाप को रूहानी अविनाशी सर्जन कहा जाता है। अभी आत्मा सतो प्रधान से तमो प्रधान बनी है तो इनको इंजेक्शन चाहिए।
ये बाबा ने बताया कि कैसे शिव बाबा ही सब आत्माओं का गति सदगति दाता है। जो बीमारी हर एक को लगी है बताने वाला वही रूहानी सर्जन है, क्योंकि बीमारी तो रूह को है, शरीर की बीमारी तो वो सर्जन ठीक कर देगा, लेकिन रूह की बीमारी ठीक करने वाला वही है। वही आकर के हम आत्माओं को कारण बताता है और उसका निवारण देता है।
और Aaj ki Murli में बाबा ने जो हमें वरदान दिया है दीदी, तो अपने भाग्य और भाग्य विधाता की स्मृति द्वारा सर्व उलझनों से मुक्त रहने वाले मास्टर रचयिता भव। तो इसकी डिटेल्स में बाबा ने बताया कि सदा वह मेरा भाग्य और वह भाग्य विधाता, इस मन से, इस मन के सूक्ष्म आवाज़ को सुनते रहो, खुशी में नाचते रहो। जो पाना था, जानना था वो जान लिया, पाना था पा लिया। इसी अनुभवों में रहो तो उलझनों से मुक्त हो जाएँगे। और जो बचपन की छोटी-छोटी बातें हैं उसमें समय नहीं गंवाएं। मास्टर रचयिता हूँ, इस स्मृति में रहें।
बाबा कहते हैं जो हमें उपलब्ध नहीं है, ज़्यादा बुद्धि उस तरफ जाती है। बहुत कम लोग हैं जिनकी बुद्धि उपलब्धियों पर जाती है, प्राप्तियों पर जाती है। तो बाबा कहते हैं कि अपने भाग्य को देखो कि आपको क्या-क्या बाबा ने प्राप्त कराया, क्या-क्या दिया। तो क्या-क्या दिया ये अगर बुद्धि में रखेंगे तो पुरुषार्थ सहज होगा।
और आज का स्लोगन है दीदी, कमल आसनधारी ही माया की आकर्षण से न्यारे, बाप के स्नेह में प्यारे, श्रेष्ठ कर्मयोगी है।
राइट।
तो इसी प्रकार से हमेशा ही बाबा की ज्ञान मुरली का श्रवण करते हुए, धारणाओं को जीवन में लाते हुए कमल आसनधारी श्रेष्ठ आत्माएं बनेंगे। और आदरणीय दीदी जी ने हमें स्पष्ट करके आज मुरली की गुह्यता बताई, इसके लिए दीदी का बहुत बहुत thank you दीदी। ओम शांति।
ओम शांति।